तो इस वीडियो में जो हम मैच कवर करने वाले हैं वो रहेगा स्वीडिश लीग का match IK Sirius versus AIK Stockholm के बीच। इस मैच का जो वेन्यू होगा वो होगा सीरियस, यानी कि IK Sirius का होम मैच है। रात में 10:30 PM पे मैच स्टार्ट होने वाला है। अब मैं आपको बताता हूँ दोस्तों, जो स्वीडिश लीग है उसमें AIK Stockholm एक बहुत टॉप क्वालिटी साइड मानी जाती है। इवन जो 2018-19 सीजन हुआ था स्वीडिश लीग का, उसमें AIK Stockholm चैंपियन बनी थी। IK Sirius को आप एक प्रॉपर मिड टेबल साइड कह सकते हैं, जो कि इस सीजन बहुत ख़राब परफॉर्मेंस कर रही है। अगर मैं आपको पॉइंट्स टेबल दिखाऊं तो AIK Stockholm तो अच्छा कर रही है, अभी टॉप फोर में है, लेकिन उन्होंने अपने अपोनेंट से एक मैच कम खेला है और आज का मैच वो जीतते हैं तो श्योरली वो टॉप टू में आ जाएंगे। फिलहाल के लिए IK Sirius आप देखेंगे ये अभी 16 टीम्स में ट्वेल्थ पोजीशन में। इस सीजन इन्होंने 14 मैचेस में सिर्फ 15 गोल स्कोर किया और काफ़ी ज़्यादा 25 गोल कंसीड कर दिए हैं। तो IK Sirius ने इस सीजन ऑफेंसिवली डिफेंसिवली दोनों जगह अच्छा परफॉर्मेंस नहीं किया। वहीं AIK Stockholm ने 14 मैचेस में अच्छे 21 गोल मारे हैं और सिर्फ 13 गोल कंसीड किए, 27 उनके पॉइंट है। तो AIK Stockholm ने अटैकिंग और डिफेंसिव दोनों जगह से अच्छा परफॉर्मेंस किया है। एक चीज़ और कहना चाहूँगा, AIK Stockholm क्या है दोस्तों, अभी पूरी तरह से ये एक तरीके से देखा जाए तो टाइटल रेस में बने हुए हैं ये जो टॉप फोर साइड्स हैं। अब ये यहाँ से मोमेंटम तो लूज़ नहीं करना चाहेंगे और मेरे अकॉर्डिंग ऐसी जो lower half of the tables की साइड्स हैं इन सभी के अगेंस्ट तो इनको मैचेस जीतने ही चाहिए और इसी वजह से इनके प्लेयर भी हाईली मोटिवेटेड होंगे इन टीम्स के अगेंस्ट मैचेस जीतने के लिए। तो फिलहाल के लिए आप समझ गए होंगे टेबल देख के भी वैसे भी कि इस मैच में जो क्लियर कट फेवरेट है वो AIK Stockholm होने वाली है। ऑल्दो उनका अवे मैच है, स्टिल AIK Stockholm को यहाँ पे मैं फेवर करूँगा और हाई चांसेस है आपका अपोनेंट भी AIK Stockholm फेवर वाली टीम लाने वाला है Dream11 में। फिलहाल के लिए रिसेंट फॉर्म देखते हैं तो AIK Stockholm ने अपने लास्ट दोनों मैचेस जीते हैं एक जीरो। उसके बाद जो पिछला मैच जीता उन्होंने चार एक से लीग लीडर जुअर गार्डन FC को हराया। आप देखिए नंबर वन पोजीशन में जुअर गार्डन, उनको इस साइड ने ईजिली चार गोल के तीन गोल के मार्जिन से हरा दिया, यानी कि चार एक से। वहीं जो IK Sirius है उनकी रिसेंट फॉर्म आप देखें दो एक से लॉस है, उसके बाद एक गोललेस ड्रॉ है। तो रिसेंट फॉर्म भी क्लियर कट इंडिकेशन दे रही है कि AIK Stockholm उसमें भी IK Sirius से काफ़ी आगे है। तो फिलहाल के लिए हम प्रोबेबल लाइनअप पे आते हैं। एक और मैं आपको फैक्ट बताना भूल गया, AIK Stockholm ने अपनी जो लास्ट टेन मीटिंग हुई है दोस्तों IK Sirius के अगेंस्ट, उसमें एक भी मैच नहीं आ रहा, आठ जीते हैं उसमें से दो मैचेस रहे हैं ड्रॉ। तो ये स्टेट भी पूरा पूरा AIK Stockholm को फेवर कर रहा है। फिलहाल के लिए प्रोबेबल लाइनअप पे आते हैं। उससे पहले एक चीज़ कहना चाहूँगा, इस मैच की फाइनल एसएल टीम और सभी फुटबॉल मैचेस हम कवर करते हैं Telegram Channel में, तो टेलीग्राम का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जरूर ज्वाइन कर लीजिए। और Telegram से जुड़ने का ये फ़ायदा होगा, सारे फुटबॉल मैचेस तो मैं वहीं कवर करता हूँ, इसके अलावा कुछ कुछ मैचेस जो मुझे ग्रैंड लीग के लिए अच्छे लगते हैं उन मैचेस की आठ ग्रैंड लीग टीम भी मैं पोस्ट करता हूँ फाइनल स्मॉल लीग टीम के साथ। इसके साथ ही यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करना भी आपका जरूरी है, क्योंकि ऐसे ही यूट्यूब चैनल वीडियोस के जो ऐसे ही फुटबॉल मैचेस जो होते हैं उनके प्रीव्यू वीडियोस मैं इसी यूट्यूब चैनल में पोस्ट करता हूं। अभी मैंने दो वीडियोस बना दी ऑलरेडी, इसके बाद जो विलारियाल मैच का वीडियो है प्रीव्यू वीडियो वो इसी यूट्यूब चैनल में आएगा और उसकी जो टीम्स होगी वो Telegram Channel में पोस्ट होगी। तो मैं उम्मीद कर रहा हूँ Telegram से आप जरूर ज्वाइन कर लेंगे, लिंक आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में, नहीं तो आप at the rate fantasy sports spy search मार के भी ज्वाइन कर सकते हैं। 2.8 या 2.9 के से ज़्यादा सबसे वाला चैनल आपको मिल जाएगा। अब हम डायरेक्ट आते हैं प्रोबेबल लाइनअप पे। तो पहले हम बात करेंगे AIK Stockholm की। चलिए यहाँ पे क्या है, AIK Stockholm clear cut favourite है, तो हाई चांसेस है आपका अपोनेंट भी AIK Stockholm फेवर की टीम लाएगा। हम भी यहाँ पे AIK Stockholm को ही फेवर करके टीम बनाएंगे, यानी कि उनके मैक्सिमम प्लेयर सात पिक करेंगे और जो स्लाइट वीक अपोनेंट है उनके पिक करेंगे सिर्फ चार प्लेयर। तो अभी के लिए ओटिनियो जो AIK Stockholm के लेफ्ट बैक हैं ये इस मैच में सस्पेंडेड है। लॉस जरूर है क्योंकि ओवरऑल अभी तक इन्होंने पूरे टूर्नामेंट में अच्छा किया है इस लीग में, लेकिन इस मैच में सस्पेंडेड है तो इनकी कमी खल सकती है। स्टिल देखें तो जानोसोविक इनके गोलकीपर होंगे, चार इनके डिफेंडर है लस्टिक, पापानिगियोनोपोलस, माइलोसेविक और कार्लसन। फिलहाल के लिए मैं सजेस्ट करूंगा मिनिमम तीन आप श्योरली पिक कर लीजिए इनके डिफेंडर्स। क्लीन शीट का अच्छा चांस है, आप चारों भी पिक कर सकते हैं, वो भी अच्छी स्ट्रेटजी हो सकती है। लेकिन अगर आपको कोई तीन ले आने तो मेरी टॉप थ्री चॉइसेस रहेंगे Lustig, then Milosevic, then Papagiannopoulos और फोर्थ चॉइस अभी के लिए कार्लसन रहेंगे। हाँ ओटिनियो होते तो ओटिनियो को मैं टॉप पहले प्रीफर करता इवन इनके सेंटर बैक से, लेकिन कार्लसन को है इनकी एज हो गई है, उतना ज़्यादा इनको रेगुलर गेम टाइम नहीं मिलता, इस वजह से अभी के लिए मेरी फोर्थ चॉइस है। तो इसका मतलब यह है किसी एक को ड्रॉप करना है, तीन डिफेंडर ले आने, तो जिसको आपको ड्रॉप करना है वो कार्लसन हो सकते हैं, क्योंकि लस्टिक इनके one of the top defender है, स्वीडिश नेशनल टीम के लिए भी रेगुलर खेलते हैं और बहुत अच्छे ऑफेंसिव डिफेंसिव वर्क ये करते हैं। लो स्कोरिंग मैच में अच्छे खासे कैप्टन वाइस कैप्टनसी ऑप्शन भी रहने वाले हैं। इसके अलावा माइलोसेविक ने इस सीजन ऑलरेडी दो गोल्स मार दिए, हेडिंग एबिलिटी बहुत अच्छी है, पिछले मैच में इनका हेडेड गोल आया है। पापा गियोनोकोलोस भी अच्छे खासे पासिंग, टैकलिंग, इंटरसेप्शन और क्लीन शीट होने में उसके पॉइंट दे सकते हैं। तो बचे कार्लसन, आप चाहे क्लीन शीट के लिए इनको भी पिक कर सकते हैं, नहीं तो आप चाहे इनको ड्रॉप करके एक इनका एक्स्ट्रा अटैकर भी पिक कर सकते हैं। इस टीम का जो सबसे बेस्ट प्लेयर है मेरे अकॉर्डिंग वो है सेबेस्टियन लार्सन। इवन इस पूरी लीग का सबसे नोन प्लेयर जो होगा वो सेबेस्टियन लार्सन ही होगा। पहले ये बंदा प्रीमियर लीग में भी खेला है, चैंपियनशिप में भी खेला है। इसके अलावा दोस्तों स्वीडिश नेशनल टीम के लिए भी ये रेगुलर खेलता है। और यहाँ पे आप देखिए तीन गोल है, चार असिस्ट है, सेंट्रल मिडफील्ड से खेलेगा, एक तो ये मेन पेनल्टी टेकर है, फ्री किक है, कॉर्नर किक यही बंदा लेता है। इसके साथ ही आपको विदाउट गोल असिस्ट भी अच्छे खासे डिफेंसिव पॉइंट दे सकता है, थोड़े बहुत chance create numbers, tackling, interception और शॉट ऑन टारगेट हर चीज़ के पॉइंट ये दे सकता है। तो बहुत सेफ प्लेयर लार्सन रहने वाला है। श्योरली मैं पिक करूंगा, एक अच्छा खासा कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी ऑप्शन रहेगा। एक प्लेयर जो इनका फॉरवर्ड है स्टीफन एली, इस बंदे को भी मैं श्योरली पिक करूंगा। इस सीजन का इनका टॉप स्कोरर है, पाँच गोल है, एक असिस्ट है और लास्ट दोनों मैचेस में बैक टू बैक गोल्स इनके आए हैं। तो स्टीफन एली भी इन फॉर्म चल रहा, इनको भी मैं श्योरली पिक करने वाला हूँ। अब हमारे पास बचे चार प्लेयर, उसमें से रोगिक नाम का प्लेयर है, आप इनको इग्नोर कर सकते हैं, कुछ ज़्यादा खास किया नहीं। और वही वाली बात है, सारे प्लेयर हम पिक नहीं कर सकते, तो मे भी आप इनको ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हैं। हुसैन, अगर आपको लग रहा लो स्कोरिंग मैच होगा जिनके डिसेंट चांस है, हुसैन के साथ श्योरली जा सकते हैं, अच्छे खासे डिफेंसिव पॉइंट देंगे। और इवन लेकिन एक चीज़ कहना चाहूँगा, सिलेक्शन तो हाई है, लेकिन इस मैच में थोड़ी क्रेडिट प्रॉब्लम आएगी, क्योंकि मैं आई के सीरीज के कुछ मेन प्लेयर्स का देख रहा था, क्रेडिट बहुत ज़्यादा हाई है जो हमारा गेम का बैलेंस बिगाड़ सकते हैं। इस वजह से हमें क्या है, कुछ डिसीजंस लेने होंगे। ए आई के से कुछ हाई क्रेडिट वाले प्लेयर को, मे बी एक आध प्लेयर को सेक्रीफाइस हमें करना पड़ सकता है, उनमें से एक हुसैन हो सकते हैं। अभी के लिए तो मैं सजेस्ट करूंगा, लेकिन चाहे तो आप सेक्रीफाइस करके इनके बदले कोई एक अटैकर ले जा सकते हैं, यानी कि अटैकिंग मिडफील्डर। हुसैन है डिफेंसिव मिडफील्डर। अब बाहुई के बारे में कहना चाहूँगा, बाहुई एक अच्छे अटैकिंग मिडफील्डर है, इस सीजन ये भी तीन गोल मार चुके हैं और ये विदाउट गोल असिस्ट भी अच्छे खासे पॉइंट दे सकते हैं, कुछ कुछ फ्री किक लेते हैं, चांसेस वगैरह क्रिएट के पॉइंट दे सकते हैं। लेकिन आपके पास ऑप्शन आएगा बहुई या गोइटाम में एक को पिक करने का। अब जो गोइटाम है ये प्रॉपर नंबर नाइन है, इस सीजन गोल असिस्ट नहीं है, लेकिन पिछले सीजन इन्होंने बहुत गोल मारे हैं और इस क्लब के कैप्टन भी है। अब आप डिसीजन आपका है, आपको बोही लेना है, आपको गोइटाम लेना है। आपको लग रहा है गोइटाम गोल मारेगा तभी पिक करना विदाउट गोल असिस्ट। मेरे अकॉर्डिंग गोइटाम और बहुई में ज़्यादा पॉइंट बहुई देंगे, तो ये वाली कॉल पूरी आपकी है, इन दोनों में से आप किसी एक के साथ जाते हैं। लेकिन अगर आप ग्रैंड लीग खेले तो गोइटाम को एक टीम में अगर वो स्टार्ट करते हैं तो एज आ कैप्टन ट्राई कर सकते हैं। ए आई के स्टॉकहोम फेवर वाली टीम में क्या भरोसा एक गोल मार दे और ए आई के स्टॉकहोम एक वन जीरो नैरो मार्जिन से जीतती है तो आपकी जी एल में अच्छी रैंक आ सकती है। तो ये ए आई के स्टॉकहोम की प्रोबेबल इलेवन थी। यहाँ से मैंने आपको सभी प्लेयर सभी सिनेरियोज एक्सप्लेन कर दिए और ये है इनके लास्ट सीजन के, सॉरी इस सीजन के स्टेट। ये स्टेट देख के आपको टीम क्रिएट करने में काफ़ी हेल्प मिल सकती है। अपोनेंट की बात करने से पहले फिर से रिमाइंड दिला देता हूँ, इस मैच की फाइनल एसएल टीम और सभी फुटबॉल मैचेस हम Telegram Channel में कवर करते हैं, लिंक है डिस्क्रिप्शन में, जरूर ज्वाइन कर लीजिए, नहीं तो आप जो है Telegram में at the rate fantasy sports spy search मार के भी ज्वाइन कर सकते हैं। टू पॉइंट एट के या टू पॉइंट नाइन के से ज़्यादा सबसे वाला चैनल आपको मिल जाएगा। अब हम बात करेंगे आई के सीरियस की, जिनके हम पिक करने हैं, हमें पिक करने हैं सिर्फ चार प्लेयर्स, क्योंकि मैक्सिमम प्लेयर हम अपोनेंट से पिक करेंगे। तो नीलसन इनके गोलकीपर इंपॉर्टेंट होंगे, अभी के लिए मैं इनके साथ जाऊंगा। अब इनके जो चार डिफेंडर डिफेंस सेक्शन में लिस्टेड है वो है इनके तीनों सेंटर बैक, इनके साथ इनके right wing back style, sorry Mathiesen जो है डिफेंस सेक्शन में नहीं मिडफील्ड सेक्शन में लिस्टेड है। ये तीन प्लेयर डिफेंस सेक्शन में लिस्टेड है, एक है नोआ के, एक है जॉक स्ट्रॉम, एक है स्टाइल। अब मैं आपको बताऊँ इन तीनों में किसी को ट्रस्ट नहीं करता, तो अभी के लिए किसी भी डिफेंडर के साथ मैं नहीं जा रहा हूँ। स्टिल अगर आपको लगता है रैंडम क्लीन शीट आ सकती है तो आप चाहे जॉक स्ट्रॉम को पिक कर सकते हैं। अब जो मैथियसन है मिडफील्ड सेक्शन में लिस्टेड है, अच्छे खासे डिफेंसिव पॉइंट दे सकते हैं, लेकिन प्रॉब्लम क्या है ना दोस्तों, ये है दस क्रेडिट के। अब ये दस क्रेडिट के तो बहुत ज़्यादा हमें क्रेडिट प्रॉब्लम होगी, कुछ बड़े प्लेयर सेक्रीफाइस करने पड़ेंगे तभी इनको पिक करेंगे। अभी के लिए मैं फिफ्टी फिफ्टी कॉल दे रहा हूँ, लेकिन अभी के लिए मेरे को लग रहा है अच्छे खासे डिफेंसिव पॉइंट दे सकते हैं, तो हो सकता है जब Telegram में टीम आए मेरी टीम में दिखे, लेकिन अभी के लिए जो डेमो टीम मैंने बनाई है आगे मैं बताऊंगा, उसमें मैं अभी के लिए इनको पिक नहीं कर रहा हूँ। शाबानी एक लेफ्ट विंग बैक पोजीशन से अच्छे खासे ऑफेंसिव डिफेंसिव पॉइंट दे सकते हैं, तो मे बी शाबानी कंसीडर किया जा सकते हैं। जाइडान एक डिफेंसिव मिडफील्डर है, मे बी इग्नोर कर सकते हैं क्योंकि मैथियसन इनसे ज़्यादा अच्छे पॉइंट दे सकते हैं, तो दो दो डिफेंसिव मिडफील्डर तो मैं नहीं ले जाऊंगा अभी के लिए। मे बी आप इनको ग्रैंड लीग में ट्राई कीजिए। अब जो गिरमाई है ये प्लेयर दोस्तों अच्छे खासे ऑफेंसिव डिफेंसिव दोनों जगह से पॉइंट दे सकते हैं, तो मेरे अकॉर्डिंग तो शाबानी या गिरमाई में किसी एक को आप मिडफील्ड में कंसीडर कर सकते हैं, क्योंकि इन दोनों का क्रेडिट भी बहुत ज़्यादा हाई नहीं है। तो ये आपको अब जो शाबानी है ये भी ऑफेंसिव डिफेंसिव दोनों जगह से पॉइंट दे सकते हैं और गिरमानी भी सेम है, तो इन दोनों में मे भी आप किसी एक के साथ जा सकते हैं। इस टीम का टॉप स्कोरर है काउ काउ, काउ काउ के छः गोल है, एक असिस्ट है, श्योरली पिक कर सकते हैं। लेकिन अगर आपको लग रहा IK Sirius का गोल असिस्ट नहीं आएगा तो आप काउ काउ को इग्नोर कर सकते हैं। मैं अभी के लिए पिक करूंगा, उसका रीजन है एक तो इनका सिलेक्शन है लगभग एट्टी परसेंट और मोस्ट ऑफ द टीम्स में मेरी इनका अपोनेंट काउ काउ को पिक करेगा, मतलब जो मेरा अपोनेंट होगा वो काउ काउ को पिक करेगा। अब अगर मैं ड्रॉप करता हूँ मान लीजिए और काउ काउ गलती से स्कोर कर देता है या असिस्ट कर देता है तो मैच मेरा वहीं पे हो जाएगा ख़त्म, इसलिए मैं सेफ साइड जाने के लिए इनके साथ जाऊंगा। लेकिन आप रिस्क टेकर हैं तो आप इनको ड्रॉप कर सकते हैं क्योंकि क्लीन शीट का मुझे ठीक ठाक चांस लग रहा है। अब दोस्तों जो सुगीता नाम का प्लेयर है, जैपनीज प्लेयर है, इस सीजन अच्छा नहीं किया, लेकिन लास्ट सीजन इस बंदे ने पाँच छः गोल मारे थे, तो ये सीजन आउट ऑफ फॉर्म है, तो मैं भी अभी इग्नोर करूंगा। ग्रैंड लीग में आप ट्राई कर सकते हैं। ओटमार्क ने इस सीजन मारे तीन गोल दो असिस्ट, इनका सेकंड टॉप स्कोरर है, तो ओटमार्क श्योरली कंसीडर आप किए जा सकते हैं। मैं अभी के लिए मे बी ओटमार्क को यहाँ पे पिक करूँगा मिडफील्ड सेक्शन से। आप चाहे तो इनको ड्रॉप करके इनके डिफेंसिव मिडफील्डर जाइडान के साथ जा सकते हैं, लेकिन मैं जाऊंगा ओटमार्क के साथ। तो ये ओवरऑल IK Sirius की प्रोबेबल इलेवन है। यहाँ से भी मैंने आपको लगभग सभी प्लेयर्स के बारे में बता दिया और ये है इनके स्टेट। अब इनके पेनाल्टी वगैरह का कुछ कंफर्म नहीं है, लास्ट सीजन जो बंदा पेनाल्टी लेता था वो अभी टीम में नहीं है, तो मैं कुछ श्योर नहीं कह सकता। स्टिल किसी एक के साथ जाना हो, मे बी काउ काउ पेनाल्टी टेकर हो सकते हैं क्योंकि इनके टॉप स्कोरर है, मेन नंबर नाइन है, तो आमतौर पर यही होता है जो मेन स्ट्राइकर होता है वही ज़्यादातर टीम्स में पेनाल्टी लेता है, लेकिन अभी श्योरिटी के साथ नहीं कह सकता। अब अभी के लिए जो मेरी प्रिडिक्शन है वो रहेगी क्लियर कट ए आई के विक्ट्री टू जीरो मेरी पहली प्रिडिक्शन है, टू वन दूसरी है मेरी, मे बी हो सकता है एक गोल मार दे, लेकिन हाई चांसेस मुझे क्लीन शीट के लग रहे हैं। अभी के लिए जो मैंने डेमो रफ टीम बनाई है, गोलकीपर मैंने लिया IK Sirius के और इनके मैं चारों डिफेंडर ले गया हूँ। उसका मैं रीजन बताता हूँ। जो कार्लसन है ना दोस्तों, ये है आठ क्रेडिट के। अब मेरा क्या है, हुसैन थोड़े ज़्यादा क्रेडिट के, अगर मैं हुसैन पिक करता हूँ जो इनके डिफेंसिव मिडफील्डर है, उनका सिलेक्शन हाई जरूर है, अच्छे खासे पॉइंट दे सकते हैं। तो उस केस में क्या होगा ना, मेरे को काउको को यहाँ पे ड्रॉप करना होगा। काउको को मैं ड्रॉप करने का रिस्क इसलिए नहीं ले रहा हूँ, हो सकता है मेरा अपोनेंट इनको ले आया, इन्होंने गलती से गोल असिस्ट कर दिया तो मेरा मैच वहीं पे हो जाएगा ख़त्म। तो इस वजह से क्या है, अभी के लिए मैं यहाँ पे जो है हुसैन पिक ना करके इनके एक एक्स्ट्रा डिफेंडर ले गया और चारों डिफेंडर पिक कर रहा हूँ, क्योंकि क्लीन शीट होने में उसके पॉइंट या देंगे देंगे, थोड़े बहुत वैसे पॉइंट भी दे सकते हैं। लार्सन इंप्रेसिव प्लेयर है, सबसे बेस्ट प्लेयर है, इनको श्योरली पिक करूंगा। Stephen Ali second best player, इनको पिक करूंगा। और मैं पिक कर रहा हूँ अभी बाहुई को। यहाँ से मैंने काउकाउ लिया, ओटमाग लिया और शबानी लिया। अब एक प्लेयर है जिनके बारे में मैंने पहले भी बताया, फिर बता रहा हूँ, मैथिसन क्रेडिट बचता है, श्योरली इनके साथ जाना, अच्छे खासे टैकलिंग इंटरसेप्शन पॉइंट दे सकते हैं। फिलहाल के लिए कैप्टन लार्सन है, वाइस कैप्टनसी में स्टीफन एली, लस्टिक बहुत अच्छे ऑप्शन है, हल्के रिस्क टेकर है, बहुत ही अच्छे ऑप्शन है। अगर आपको लग रहा है अपोनेंट भी स्कोर करेगा देन आप काउको को वाइस कैप्टन कर सकते हैं। तो फिलहाल ये डेमो रफ टीम थी, जो भी मेरी अपडेटेड फाइनल एसएल टीम होगी और इसके बाद के जितने भी फुटबॉल मैचेस होते हैं सभी मैं Telegram Channel में कवर करने वाला हूँ। लिंक है डिस्क्रिप्शन में, जरूर ज्वाइन कर लीजिए।